आज मुझे वो पार्लियामेंट हाउस में ज़रा गले लग के मिले तो मैंने कान में सरगोशी करते हुए पूछा कि क्या हालात है, होन चंगे हो या पहले ठीक थे? तो उन्होंने बताया कि साथी बहुत याद आते हैं और Imran khan के बारे में भी उन्होंने बताया कुछ। जब Imran khan पर कातिलाना हमला हुआ था तो उसके बाद जो उनको टेलीफोन किया था बाहर के ममालिक में सबसे पहले किसी रहनुमा ने, वो भी इन्हीं का था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Pakistan और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। आज का दिन काफ़ी मसरूफ़ रहा क्योंकि एक तरफ पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास था, तकारीर थी, एहतजाज था और दूसरी तरफ अडियाला जेल में Imran khan से PTI रहनुमाओं की मुलाकातें और उनमें कुछ होने वाले अहम डिसीजंस। तो पहले ज़रा शुरुआत कर लेते हैं पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से। तो काफ़ी हंगामा खेज़ ये इजलास रहा, मतलब PTI ने एज़ पर प्लान या जिस तरह से उनकी हिकमत अमली थी कि ये मुश्तरका इजलास शुरू होने से पहले उनकी एक पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग हुई और उसमें ये तय किया गया कि भरपूर किस्म का एहतजाज किया जाएगा। और फिर हमने देखा टेलीविज़न पर भी, सोशल मीडिया पर भी आपने देख लिया होगा, ऑल दो के टीवी चैनल्स के ऊपर नेशनल टीवी की वो फीड नहीं आ रही थी जो एहतजाज वाली थी, यानी कैमरामैन का फोकस जो था वो सिर्फ सदर ज़रदारी के ख़िताब के ऊपर था या फिर हुकूमती अरकान के बेंचेस के ऊपर था। लेकिन जहाँ पर एहतजाज हो रहा था या जहाँ पर Imran khan की तस्वीर थी वहाँ पर सरकारी टीवी का कैमरा नहीं आ रहा था। तो पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास या पार्लियामेंट की कोई भी कार्रवाई आपको पता है सरकारी टीवी के थ्रू ही जाती है, लेकिन समहाउ वहाँ पर मौजूद रिपोर्टर्स ने अपने तौर पे कुछ विजुअल्स रिकॉर्ड किए, अपने टीवी चैनल्स तक पहुँचाए, फिर उन्होंने एक स्प्लिट विंडो में दिखाना शुरू किए। तो पता चला कि PTI एक ज़बरदस्त किस्म का एहतजाज वहाँ पर कर रही है और नारेबाजी भी हुई। एक सामने आसिफ ज़रदारी तकरीर कर रहे हैं और उनके बिल्कुल मुंह के ऊपर ही नारे लग रहे हैं, गो ज़रदारी गो के और रिलीज़ Imran khan के, और लोगों ने बैनर्स उठा रखे थे और अच्छा खासा एहतजाज जो है वो देखने में आया। ज़रदारी की तकरीर ख़त्म हुई और फिर PTI के अरकान बाहर आए, उन्होंने अपनी आके तकरीर की, वो खैर वो आपने टेलीविज़न पर सुन ली होगी। तो इस दौरान कुछ पॉलिटिशियन से मुलाकातें हुई, कुछ PTI के लोग थे, कुछ ऐसे लोग भी थे जो PTI को छोड़ के गए और फिर नौ मई के वाक़यात के बाद उनका PTI से कोई कनेक्शन नहीं रहा और अभी भी वो ऐवान का हिस्सा है। तो उनसे ज़रा मुलाकात हुई तो देख के गले लगे और सलाम दुआ हुई। तो मैंने सरगोशी में पूछा कि क्या हालात हैं, मतलब अब जहाँ पर हो वहाँ पर ज़्यादा खुश हो, मुतमईन हो या अपने पुराने साथी दोस्त यार याद आते हैं, और Imran khan के बारे में भी पूछा। तो लिटरली बस उस शख्स के जो जज्बात हैं वो मैं शायद यहाँ पे आपको बयान नहीं कर सकता। और उसने मुझे बताया कि किसी से अभी तक सलाम दुआ भी नहीं की, यानी जो मौजूदा हुकूमती सेटअप का वो हिस्सा है, वो कह रहे हैं कि मैंने किसी से सलाम दुआ भी नहीं की अभी तक, यानी हाथ भी नहीं मिलाया, और मुझे अपने पुराने साथी जो हैं वो बहुत याद आते हैं। फिर उन्होंने मुझे बताया कि मैंने अभी दो दिन पहले फ़लाँ को फ़ोन किया, दो दिन पहले इनको फ़ोन किया। तो दैट मीन्स कि वो अभी भी अपने पुराने साथियों के साथ राब्ते में हैं और जहाँ पर वो हैं वहाँ पर खुश नहीं है और वो PTI के अपने पुराने साथियों को मिस कर रहे हैं। और मैंने फिर Imran khan के बारे में भी पूछा तो आ, उनके बारे में भी उनका यही ख्याल था कि अभी भी वो हमारे लीडर हैं और हम यही चाहते हैं कि किसी तरह से ये मामला जो है वो सुलझे और जेल से उनकी रिहाई मुमकिन हो। लेकिन जो हालिया कुछ बयानात आए हैं और उसके बाद थोड़ा एग्रेसिव होता हुआ टेम्परेचर है या राइज़ होता टेम्परेचर है, उसकी वजह से भी थोड़े थोड़ी सी परेशानी का उन्होंने इजहार किया। और भी बहुत सारे लोग करते हैं कि जब जब ऐसा लगता है कि थोड़ा सा कोई माहौल बनने लगा है या कूल एंड काम तरीके से आगे बढ़ रहा है तो उस वक्त कोई ना कोई ऐसा बयान आता है कि फिर मामला थोड़ा सा पीछे की तरफ चला जाता है। तो बहरहाल ये कुछ लोगों के सेंटिमेंट्स हैं। आज मैं वी न्यूज़ के ऊपर एक ख़बर पढ़ा था, जल्दी से वो बता के फिर मैं आपको अडियाला जेल में होने वाली मुलाकात और Imran khan के कुछ फ़ैसले और ख़ास तौर पे मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से उनके जज्बात और Sher Afzal Marwat साहब ने जो एक ड्रोन अटैक किया अपनी पार्टी के ऊपर, उसके ऊपर जो Imran khan साहब की वजाहत है उस पर भी बात करते हैं। तो आज वी न्यूज़ के ऊपर ख़बर ये चल रही है कि नौ मई के वाक़यात के बाद छोड़कर जाने वाले कोई आठ के करीब रहनुमा हैं जो पार्टी में वापसी के लिए राब्ते कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि वो पार्टी में वापस आ जाए। वैसे तो और बहुत सारे हैं, लेकिन आठ लोगों का नाम उन्होंने अपने ज़राए से बताया कि ये है जिनका नाम फ्लोट हो रहा है और Imran khan तक कुछ लोगों के पैगामात पहुंच चुके हैं, लेकिन अभी इंतज़ार करो का कहा गया है आगे से। उनमें से नाम जो है वो एक तो फवाद चौधरी है, ये वी न्यूज़ की खबर के मुताबिक बता रहा हूँ, मेरी अभी ऑथेंटिसिटी इस पर नहीं है, मैंने कंफर्म करना है। अभी जो कि व्लॉग करने लगा तो थोड़ी देर पहले मैंने खबर देखी, वरना मैं ज़रा फ़ोन शोन करके कुछ एक दो से तो पूछ ही लेता। तो आपको कल तक मैं कंफर्म भी कर दूंगा। फवाद चौधरी, असद उमर, शीरी मज़ारी, अली ज़ैदी, सदाकत अब्बासी, अली नवाज़ अवान, मलिका बुखारी और सैफुल्लाह नियाज़ी, ये वो लोग हैं जो पार्टी में वापस आना चाहते हैं। सैफुल्लाह नियाज़ी तो मुलाकात कर चुके हैं। असद उमर के बारे में आ, मैं उनसे ज़रा कोशिश करूंगा कि राब्ता हो सके। ज़ाहिर बात है उनके बारे में ऐसे ही कोई बात कह देना मुनासिब नहीं है, उनके बारे में ज़रा वेरीफाई करेंगे। लेकिन फवाद चौधरी ने तो ख़ुद ही कह दिया कि मेरा वापसी का फ़ैसला वो Imran khan करेंगे। बाकी अली ज़ैदी जो है वो आ, लगता है उनकी बातों से कि वो जहाँ पर है खुश नहीं है, उनके भी वही जज्बात और तासुरात है, लेकिन थोड़ा सा उनके लिए विंडो मुश्किल है क्योंकि पार्टी के बहुत सारे लोग उनसे इस टाइम खुश नहीं हैं। फिर अली नवाज़ अवान ये एक ऐसे रहनुमा हैं जिन्होंने Imran khan का बड़ा एतमाद हासिल किया और अभी भी पार्टी के लोग उनके लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं, लेकिन चूँकि उनकी एक तस्वीर आ गई जहांगीर तरीन के साथ और वो शमूलियत वाला सीन, वो गले में वो स्कार्फ डाल के, तो उसके बाद वो कभी मंज़र आम पे ही नहीं आए, ना कोई बयान ना कोई कुछ, बिल्कुल आ, वो कहीं लापता हुए, उसके बाद जहांगीर तरीन साहब के पास मिले और उसके बाद से भी वो अभी तक मंजर आम पे नहीं है। तो मुझे लगता है कि अली नवाज़ अवान भी अभी तक दिल से PTI के साथ ही हैं और शायद जल्द Imran khan उनको वापस ले लें। शीरी मज़ारी तो चाहती हैं कि वो पॉलिटिक्स में वापस आएँ, क्योंकि उन्होंने अपने एक रिसेंट इंटरव्यू में कहा कि उनका जो बैकग्राउंड है वो सियासत से अलग नहीं रह सकती, बट उनकी जो साहबजादी हैं उन्होंने तो कैटेगोरिकली उनके मुंह पर ही मना किया कि ये सियासत में नहीं आएंगी दोबारा। तो अब देखते हैं किसका जो सीन है वो वापसी का होता है। सदाकत अब्बासी भी इंटरव्यू दे चुके हैं, किन हालात में दिया वो आपके सामने है, लेकिन इंटरव्यू वाले जो है उनके ऊपर थोड़ा सा हाथ सख्त है। उस्मान डार भी शायद पार्टी में जल्द वापस आएँ, क्योंकि वो भी अभी तक इसी कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं जिन्होंने Imran khan के ख़िलाफ़ कुछ नहीं कहा, लेकिन पार्टी के साथ उनकी एफिलिएशन बड़ी स्ट्रॉन्ग अभी भी कहीं ना कहीं नज़र आती है। तो आप लोग बताएं कि इन आठ नौ लोगों में से किसको पार्टी में होना चाहिए और किसके लिए पत्ता हमेशा हमेशा ख़त्म या किसके नाम के ऊपर क्रॉस है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं, थोड़ी सी बात करते हैं अदियाला जेल में Imran khan से होने वाली मुलाकात के हवाले से और कुछ फैसलों के हवाले से, क्योंकि आज मुलाकात का दिन था तो पार्टी के कुछ रहनुमा पहुँचे, साहबज़ादा हामिद रज़ा, रऊफ़ हसन, मुज़म्मिल असलम और कोई एक आध रहनुमा थे, तो उन्होंने जाके Imran khan से मुलाकात की और कुछ गाइडलाइंस ली। लेकिन जो प्राइम आज का इशू था वो सऊदी अरब के हवाले से Sher Afzal Marwat का वो बयान था जिसकी चौबीस घंटों से PTI अभी तक वजाहतें दे रही है। और फिर Imran khan को भी आज जब वजाहत देना पड़ी तो उन्होंने अपने लोगों से ये कहा कि जाके मीडिया के ऊपर इसके ऊपर बात ज़रूर करें, क्योंकि ये बहुत ही, मैंने कल के व्लॉग में भी बताया था कि सेंसिटिव टॉपिक है और इसको एक्सप्लॉइट किया जाएगा। और आज आपने देख लिया वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का बयान, उन्होंने तो PTI को मुल्क दुश्मन जमात करार दे दिया खाली इस बयान की वजह से कि जनाब बरादर इस्लामी मुल्क के साथ किस किस्म का रवैया इख्तियार किया जा रहा है। दूसरी तरफ पार्लियामेंट में भी Sher Afzal Marwat से भी सारे सहाफ़ी आज यही पूछते रहे क्या आप उस बयान पे खड़े हैं, क्या आप स्टैंड करते हैं उस बयान पे, तो वो तो धड़ल्ले के साथ कह रहे हैं कि जनाब वो मेरी ज़ाती राय थी, मैं खड़ा हूँ उस बयान के ऊपर, और वो ज़ोर दे के कह रहे हैं कि जनाब ये ठीक है और ये मेरी अपनी ज़ाती राय है। मैं ये समझता हूँ कि जब आप किसी टीवी चैनल पे जाके पार्टी को रिप्रेजेंट करें और आपके नाम के साथ तहरीक इंसाफ लिखा आ रहा है या सुन्नी इत्तेहाद कौंसल आ रहा है, तो वहाँ पे आपकी ज़ाती राय जो है वो मैटर नहीं करती, आप पार्टी पॉलिसी के तहत चल रहे हैं। और फिर ऐसे प्रोग्राम्स में जाके ये बातें कहना जहाँ पे पता है आपको कि वन साइडेड नैरेटिव कितना तेज़ी से आगे बढ़ाया जाता है। खैर, Imran khan ने आज अपने रहनुमाओं से बात करते हुए ये कह दिया है, कंफर्म कर दिया है कि सऊदी अरब Regime Change के ऑपरेशन में कतई किसी तौर पे शामिल नहीं था। और उन्होंने बल्कि ये बताया, आपने सोशल मीडिया पर देख भी लिया होगा कि उनकी हुकूमत जाने से पहले चार महीने पहले वो कह रहे हैं कि मैं सऊदी अरब का दौरा किया और सऊदी अरब ने तीन अरब डॉलर का डिपॉज़िट दिया उनकी हुकूमत को, Imran khan की हुकूमत को, और फिर वन पॉइंट थ्री बिलियन डॉलर का जो ऑयल रिज़र्व था उसके लिए भी उन्होंने मुआवनत की। तो चार सवा चार अरब डॉलर की मुआवनत की सऊदी अरब ने Imran khan की हुकूमत ख़त्म होने से चंद महीना पहले। तो वो ख़ुद ये कह रहे हैं कि अगर उन्होंने मेरी हुकूमत ख़त्म करना होती तो वो चार अरब डॉलर का ये पैकेज क्यों देते। वो ये भी समझते हैं कि जो ओ आई सी कॉन्फ्रेंस हुई थी Regime Change ऑपरेशन से शायद एक दो दिन पहले, वो ये कहते हैं कि वो सऊदी अरब की मदद के बगैर मुमकिन नहीं थी, क्योंकि उसमें सऊदी वज़ीर ख़ारजा ख़ुद मौजूद थे और पूरा डेलीगेशन उनका यहाँ पर आया हुआ था। तो वो कह रहे हैं कि इतनी बड़ी अचीवमेंट थी तो वो सऊदी अरब की मदद के बगैर मुमकिन नहीं थी। तो इसलिए वो ये कहते हैं कि ये तासुर बिल्कुल गलत है और ये वजाहत आना बड़ा ज़रूरी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जितना Sher Afzal Marwat के बयान को मीडिया के ऊपर डिस्कस किया जाएगा उतना ही कम Imran khan के इस बयान को मीडिया हाईलाइट करेगा। वैसी ही पाबंदी है, ऊपर से और बड़े मसले मसाइल हैं, तो ये वाला बयान थोड़ा कहीं दबा हुआ रह जाएगा। और प्लस आपको याद होगा कि जब Imran khan पर कातिलाना हमला हुआ था तो उसके बाद जो उनको टेलीफोन किया था बाहर के ममालिक में सबसे पहले किसी रहनुमा ने, वो भी इन्हीं का था, यानी मोहम्मद बिन सलमान का था। और इस इस बारे में ज़िक्र ख़ुद Imran khan ने किया कि मोहम्मद बिन सलमान से मैं अभी भी राब्ते में हूँ और जब मेरे पे कातिलाना हमला हुआ तो उन्होंने फ़ोन किया और खैरियत दरियाफ़्त की। तो मेरा ख्याल है कि कहीं कोई छोटी मोटी कोई चीज़ हुई हो या कहीं एक एक फ़ेज़ ऐसा आया था जहाँ पे सफारती सतह पे थोड़े से चैलेंजेस आए PTI को, PTI की हुकूमत को, लेकिन इस तरह से सीधा सीधा खुल के इल्ज़ाम लगा देना और ये सोचे समझे बगैर कि इसके नताइज क्या होंगे, ये बड़ा मुश्किल हो जाता है पार्टी के लिए डिफेंड करना। और इटसेल्फ एक ऐसी सिचुएशन में फंसे हुए Imran khan के लिए जहाँ पे आपको बाहर निकलने के लिए रास्ते तलाश करने हैं, आप उल्टा ऐसे मसाइल पैदा कर रहे हैं जिसकी वजह से उनके लिए बाद में मुश्किलात बढ़ेंगी। तो मेरा ख्याल है बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है। बेशक अगर मैं कल कमेंट्स भी पढ़ रहा था तो कुछ लोग कह रहे थे कि Sher Afzal Marwat ठीक कह रहा है। मैं कहता हूँ अगर सौ फ़ीसद भी ठीक कह रहे हो तब भी ये मौका नहीं है ऐसे बयानात देने का। थोड़ा सा तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए। इन इन ख़ास सरकमस्टांसिस में आपको एक एक कदम फूंक के चलना है। एनीवेज़, इसी सारे मामले में Imran khan ने अपनी मीडिया की जो पॉलिसी है उसको तब्दील करने का फ़ैसला किया है और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर डिस्कशन हो ही नहीं रही, उसके ऊपर उन चीज़ों को हाईलाइट करने के लिए सो डॉट्स जो हैं वो कनेक्ट हो सके, तो उसका टास्क दिया गया है रऊफ़ हसन को और उनको कहा गया है कि एक हफ़्ते में ये मीडिया की जो पॉलिसी है इसको मज़ीद अग्रेसिव करके रिवाइव किया जाए और उसके लिए कुछ गाइडलाइंस दी है, तो एक आध हफ्ते में वो चीज़ें भी नज़र आ जाएंगी। प्लस पंजाब में जलसे, रैलियाँ और जुलूस जो कुछ भी है एक एग्रेसिव मूवमेंट चलाने से पहले, उसके ऊपर Imran Khan का खासा फोकस है। अनफॉर्चुनेटली पंजाब में अभी तक कोई मोमेंटम उस तरह का नज़र नहीं आ रहा जैसा होना चाहिए था। Imran Khan हर मुलाकात पे बार बार जोर दे के कह रहे हैं, लेकिन उनकी लीडरशिप पंजाब में जाने से पता नहीं क्यों कतरा रही है, या जो अभी तो ज़िमनी इलेक्शन भी हो रहा है, स्टिल कोई बड़ा पावर शो हमने अभी तक ऑब्ज़र्व नहीं किया। तो आज एक बार फिर कहा गया है कि ये सारा कुछ प्लान किया जाए और इसके लिए उनतीस अप्रैल को जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के ज़ेर एहतमाम एक कॉन्फ्रेंस होने जा रही है उसमें चीज़ें डिसाइड की जाएंगी। कुछ गाइडलाइंस आज मिल गई हैं तो उनको उस इजलास में रख के फिर फर्दर पॉलिसी जो है वो अपनाई जाएगी या लाहे अमल अपनाया जाएगा। तो ये आज की सारी सूरत हाल थी। आप अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अभी तक के लिए इतना ही। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।